सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shri Balaji property में। आज मैं आपको ऐसी लोकेशन पे लेकर आया हूँ जो इन्वेस्टमेंट का हब बन चुकी है, जहाँ पे निवेश करने पे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है। मैं बात करूँ, आज मैं खड़ा हूँ यमुना प्राधिकरण के सेक्टर 20 के एन पॉकेट में। जी हाँ, जो काफ़ी अच्छा सुर्खियों में चल रहा है। सुर्खियों में आने का कारण है ये सेक्टर आपका सबसे बड़ी फिल्म सिटी, जो इंडिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी आ रही है, उससे लगा हुआ है और जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नियर बाय पड़ता है। और इस पॉकेट में क्या डेवलपमेंट है उसकी मैं बात करूं तो आप मेरी एक शॉर्ट वीडियो देखिए, उसमें आपको यहाँ पे पता चलेगा क्या डेवलपमेंट हो चुका है। तो आप पहले मेरी एक शॉर्ट वीडियो देख लीजिए। तो गाइस देखा आपने यहाँ पे कैसा डेवलपमेंट हो चुका है। गाइस सेक्टर 20 के एन पॉकेट में सभी प्लॉट 300 स्क्वायर मीटर के हैं और 300 स्क्वायर मीटर प्लॉट की डायमेंशन होती है आपकी 12 बाई 25। जी हाँ, यहाँ पे टू टाइप की प्रॉपर्टी है, रजिस्टर्ड एंड अनरजिस्टर्ड। अगर आपको लोन की रिक्वायरमेंट है तो आप रजिस्टर्ड प्लॉट की तरफ जाएं, अगर लोन की रिक्वायरमेंट नहीं है अनरजिस्टर्ड प्लॉट पे आप स्विच कर सकते हैं। गाइज मैं यहाँ के रेट की बात करूँ, पैंसठ हज़ार रुपये पर स्क्वायर मीटर से लेकर अस्सी हज़ार रुपये पर स्क्वायर मीटर जाता है आपका बाय लोकेशन, जैसी आपकी लोकेशन होती है। और यहाँ पे आपको पता चलेगा आने के बाद कि बेस्ट लोकेशन कौन सी होती है और आपको कहाँ निवेश करना चाहिए। डेवलपमेंट की मैं बात कर लूँ और यहाँ पे street light poles, sewer, harness tank और रोडों पे भी काम हो चुका है कंप्लीट। रोड आपकी तारकोल कर दी गई है। यहाँ पे आने वाला फ्यूचर में बताता हूँ, सबसे बड़ा जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपके नियर बाय पड़ता है और रोजगार के लिए आपकी इंडस्ट्री पलती है, जिसमें तीन चार कंपनियां अभी रनिंग में हैं और पे काम आपका चल रहा है। और फिल्म सिटी जो आपके सेक्टर 20 से लगी हुई है, वो भी उसका भी टेंडर आपका खुलने वाला है, न्यूज़ आ गई है। मैं बात करूं यहाँ की कनेक्टिविटी की, कनेक्टिविटी आपकी बहुत अच्छी है यहाँ पे। और आने वाले टाइम की कनेक्टिविटी की बात करूँ, मेट्रो ट्रेन, बुलेट ट्रेन, आपकी पोर्ट टैक्सी, ये ये सब आपकी फ्यूचर में आने वाली हैं। लोकेशन की बात करूं, आपको आना कैसे, जैसे आप परी चौक से आगरा साइड आएंगे ताज एक्सप्रेस वे पे, आपका टू सी एग्जिट पड़ेगा। टू सी एग्जिट से जैसे ही आप नीचे उतरेंगे आपका सेक्टर अट्ठारह पड़ेगा। सेक्टर अट्ठारह से दो किलोमीटर आगे आएंगे आपके सेक्टर बीस पड़ता है, जो कि आपका यहाँ एन पॉकेट है। जी हाँ, एन पॉकेट आपका 45 मीटर रोड से लगा हुआ है, जो सीधा फिल्म सिटी को जाती है और कनेक्ट करती है 60 मीटर रोड से, जो 60 मीटर रोड आपकी कनेक्ट होती है Yamuna Expressway से जाकर। एन पॉकेट और आपका 60 मीटर पीछे 60 मीटर से कनेक्ट होता है, जो आपकी सीधी फिल्म सिटी से टच हो रही है। गाइज है ना अच्छी कनेक्टिविटी यहाँ की, और यहाँ पे कैसी लोकेशन है आप जान चुके हैं। और अगर आपको जानना हो और यहाँ की ग्राउंड रिपोर्ट और जाननी हो तो आप साइट विजिट करें, एक बार आप आएँ यहाँ पे और देखें यहाँ पे कैसा फ्यूचर है और आपको निवेश करने में प्रॉफिट मिलेगा नहीं मिलेगा। मेरा मानना है कि आप आइए, साइट विजिट करिए और जिसने भी यहाँ पे निवेश करा है उन्होंने अच्छा ग्रोथ ली है, अच्छा प्रॉफिट उनको मिला है। हम यहाँ पे सेल परचेज कंस्ट्रक्शन तीनों का काम करते हैं। अगर किसी को सेल परचेज करना हो या किसी की रजिस्ट्री को तीन साल कंप्लीट होने वाले हों या कंप्लीट हो चुके हों, उनको कंप्लीशन बनवाना है तो हमारे नीचे दिए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आपके लिए ऐसी हेल्पफुल वीडियो लाता रहता हूँ realestate से रिलेटेड, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।